हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने youtube channel पे। आज की हमारी क्लास रहने वाले कंटिन्यू करेंगे हम psychology की पीडीएफ से ये प्रश्न आपके लिए मैं लेके आया हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Who is the father of the play way method. तो पहला प्रश्न है आपकी जो प्ले वे मेथड है यानी कि जो खेल विधि है, खेल विधि के आपके जनक कौन है? तो ये है आपके पास फ्रॉबेल। तो इसमें फ्रॉबेल आपका बिल्कुल इसमें सही हो जाएगा। Education psychology is the science of the education. तो education psychology is the science of the education ये एक स्टेटमेंट है। तो ये किसके द्वारा दी गई थी? ई एल पी एल द्वारा दी गई थी। तो याद रखना ई ए पी एल ने एक स्टेटमेंट दी थी, क्या दी थी? Education psychology is the science of education. तो ये पहले भी आपके एग्जाम में पूछी गई है, इसीलिए मैंने आपकी इंक्लूड की है। तो इसको एक बार आपने जो है आराम से देख लेना। इसके अलावा पहले की जो क्लासेज है अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको playlist में जाना है। playlist में आपको वो सभी क्लासेज आपको मिल जाएगी और साथ ही डिस्क्रिप्शन में जितनी इंपॉर्टेंट वीडियोस है, जितनी इंपॉर्टेंट थ्योरीज है, उन सभी के लिंक आपको मिल जाएंगे। उसमें भी जाकर जो है वीडियोज़ को आप देख सकते हैं। Which method help to study children with special needs. वो कौन सा मेथड है कि जो आपके स्टडी जो करता है चिल्ड्रन की स्पेशल नीड्स की जो उनको ज़रूरत होती है बच्चों को, तो कौन सा एक मेथड है जो हेल्प करेगा बच्चों को स्पेशल नीड्स में, तो वो है आपके पास केस स्टडी मेथड। तो ये आपका सबसे बेस्ट भी माना जाता है केस स्टडी मेथड किसी को भी ऑब्जर्वेशन करने का, तो ये आपने ध्यान रखना है। What is the formula of the I Q. देखिए ये क्या पूछा गया है कि what is the formula of the I Q. वही वाली बात है कि आपकी जो बुद्धि लब्धि का जो आपका, अ, अ, फॉर्मूला है या फिर कहे कि गुणांक जो है ये क्या है, M A upon C A multiply by hundred. M A upon C A multiply by आपका हंड्रेड। ये आपको मैंने दो तीन क्लासेस में पीछे भी आपको मैंने ये बता दिया है। Who is associated with cognitive development, तो इसमें से कौन सा आपका जो है कॉग्निटिव डेवलपमेंट से जो आपका संबंधित है, संज्ञानात्मक विकास से संबंधित कौन से है, ये आपके जीन प्याजे है जिनके चार स्टेजेस आपकी दी थी कॉग्निटिव डेवलपमेंट की, मैंने पिछले कल की वीडियो में बताया था। वो चार स्टेजेस कौन सी है उसके आप जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करेंगे। आगे आपके पास I D ego super ego is related to, यानी कि आपका आईडी नहीं कहेंगे उसको इद कहेंगे, इद ईगो सुपर ईगो, ये आपकी सिगमंड फ्रायड की एक थ्योरी थी पर्सनैलिटी की, उससे ये संबंधित है। हालांकि उस थ्योरी के ऊपर ऑलरेडी मैंने आपके लिए क्लास प्रोवाइड कराई है, लेकिन फिर से एक और क्लास इसके ऊपर आपको जल्दी मिल जाएगी। अब ये आपको जो है आठ से दस दिन के अंदर दो क्लासें आपको ये psychology की मिल जाएगी। तो ये केस किससे संबंधित है आपका, आपका इदम जो है आपका है इद ईगो और आपका सुपर ईगो, अहम ईगो और आपका इदम जो है किससे संबंधित है, आपका पर्सनैलिटी से आपका संबंधित है, जो कि आपकी सिगमंड फ्रायड की थ्योरी से संबंधित है, व्यक्तित्व की ये संबंधित थी। इसको मैं आपको डिटेल में करवा दूंगा। The concept of the intelligence प्रश्न आपके पास the concept concept of the intelligence quotient was first given by, तो किसके द्वारा दिया गया था? अल्फ्रेड बीने द्वारा ये दिया गया था। तो इसको भी आप जो है याद रखेंगे, बेशक इनको आप जो है नोट डाउन साथ साथ करके चलेगा। हर रोज अगर आप देखिए ट्वेंटी क्वेश्चन भी आप जो है नोट डाउन कर लेते हैं तो एग्जाम से पहले आपके पास खुद का अपने क्वेश्चन बैंक बन जाएगा Psychology का। डायरेक्ट वन लाइनर ही आपने याद करने और प्रश्न आपके जो रिपीट होने वाले हैं वो सारे यही रहने वाले हैं। बाकी कुछ प्रश्न आपके आउट ऑफ सिलेबस रहते हैं वो तो आपके सभी के लिए रहेंगे, तो एटलीस्ट जो प्रश्न डायरेक्ट रहेंगे वो तो आपके कम से कम गलत ना हो। Projective techniques are use to assess, तो प्रोजेक्टिव टेक्निक्स जो है आपकी यूज टू एसेस किसके लिए, तो पर्सनैलिटी के लिए, व्यक्तित्व के लिए आपकी होती है प्रोजेक्टिव टेक्निक्स, इसको भी आप याद रखेंगे। Education provided to the child by the school is, तो आपके स्कूल में जो आपकी शिक्षा दी जाती है बच्चे को वो किस तरह की एजुकेशन में आपका आता है, ये प्रश्न आपके देखने को मिलते हैं। क्या वो फॉर्मल है, इनफॉर्मल है, तो आपकी जो स्कूल में जो एजुकेशन मिलती है बच्चों को वो आपकी आएंगी फॉर्मल एजुकेशन के अंतर्गत। आगे देखेंगे, आगे आपके पास इसमें हिंदी के रहेंगे, तो हिंदी में पहला प्रश्न आप देख लीजिए। इसमें आपके पास बहुबुद्धि जो है आपके पास, या कह लीजिए बुद्धि का आयामी सिद्धांत, बहुबुद्धि अलग है, वो आपके पिछले जो है वीडियो उसमें मैंने आपको ये करवा दिया था बहुबुद्धि वाला, तो हॉवर्ड गार्डनर ने ये दी थी, तो इसको आप जो छोड़ दीजिए। लेकिन इसमें आप ध्यान रखना है बुद्धि का जो त्रियामी सिद्धांत ये किसने दिया है, तो ये गिलफोर्ड का दिया है, यानी कि थ्री डायमेंशन थ्योरी जो किसके द्वारा दी गई थी, तो ये दी गई थी आपके पास गिलफोर्ड द्वारा। तो गिलफोर्ड ने इसमें जो तीन आयाम दिए या फिर आपके जो थ्री डायमेंशन इसमें बताए थे वो बताए थे ऑपरेशन, कंटेंट एंड प्रोडक्ट। अगर आपने लिखना है तो लिख लीजिए। प्रश्न आपसे बनता है three dimension of the structure of the intellectual according to Guilford is, तो आपके कौन से थे गिलफोर्ड के जो आपके दिए गए थे, तो प्रश्न फिर से सुन लीजिए, अगर आपने इंग्लिश में लिखना है लिख लीजिए। Three dimension of the structure of the intellect according to Guilford are, are आएगा क्योंकि जो तीन आपके ये थे, तो तीन कौन कौन से थे आपके पास, ऑपरेशन थे, लिख लीजिए। पहला इसमें आयाम ऑपरेशन था, दूसरा आपके पास इसमें कंटेंट था, लिख लेंगे साथ साथ, और तीसरा जिसमें था वो था आपके पास प्रोडक्ट। तो ये तीन इसमें आयाम इसमें दिए गए थे, तो लिख लेंगे। अगला आपके पास अंतर्दृष्टि यानी कि इनसाइट थ्योरी, तो किसके द्वारा दी गई थी, वर्दिमर, कोहलर और आपके कोफा। तो ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, ये गुफा बीच में नहीं होगा, ये लास्ट वाला इसको काट देना। ये कोहलर, वर्दिमर और आपके इसमें कोफा तीसरे व्यक्ति आपके थे, ये आपके तीन संबंधी थे आपके इनसाइट थ्योरी से, ये चीज़ आपने लिख लेनी है। और जो है प्रत्यक्षीकरण का जो सिद्धांत है, परसेप्शन जो थ्योरी है, ये वर्दिमर को कहा जाता है, तो इसने आपकी ये दी थी, तो ये आपने एक बार लिख लेना है। आगे आपके पास प्रयास एवं भूल का सिद्धांत यानी कि trial and error theory, already detail में मैंने आपको ये करवा दी है। तो ये थॉर्नडाइक की आपकी थी ट्रायल एंड एरर थ्योरी, प्रयास और भूल का सिद्धांत, जिसमें जो प्रयोग आपकी जो है बिल्ली पे किया गया था।
आगे आपके पास सक्रिय अनुबंधन का स्थान, जिसको क्रिया प्रसूत का सिद्धांत भी कहा जाता है, यानी कि Operant Conditioning Theory, तो किसके द्वारा दी गई थी? स्किनर द्वारा। तो जितनी भी थ्योरीज है उन थ्योरीज की जो डिटेल में मैंने ऑलरेडी आपको वीडियो प्रोवाइड करवा दी है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, उसमें जाकर आप जो है इन थ्योरीज को एक बार जो है जरूर देख लेना एग्जाम से पहले, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। किंडरगार्टन मत्ती पत्ती जो आपकी है, तो वही आपके पास किंडरगार्टन जो मेथड है किसने दिया था? खेल विधि जो आपकी थी ये फ्रोबेल द्वारा दी गई थी। तो किंडरगार्टन आपके बच्चों के खेल का जो है बाग इसको कह सकते हैं, तो ये किसके द्वारा दिया गया था? तो यह फ्रोबेल द्वारा दिया गया था। प्रतिदर्शन सिद्धांत का प्रतिपादन इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में देखा गया है। तो प्रतिदर्शन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? आपके थॉम्सन द्वारा किया गया था। डिस्ग्राफिया जो एक अधिगम क्षण, देखिए डिस्ग्राफिया पहले लग रहा है, डिस्ग्राफिया यानी कि पहला ग्राफ, ग्राफ में आपकी राइटिंग स्किल आती है, तो ये कौन सी अक्षमता आपकी दिखा रही है, कौन सा ये डिसऑर्डर बता रहा है लर्निंग का, तो ये लर्निंग का डिसऑर्डर आएगा, वो राइटिंग डिसऑर्डर आपका बता रहा है, तो हस्तलेखन से ये आपकी संबंधित है। उसी तरह जो डिसलेक्सिया है, डिसलेक्सिया की अगर हम बात करें तो डिसलेक्सिया आपका जो है किस तरह के अधिगम की अक्षमता ये बताता है, तो ये आपकी पढ़ने की अक्षमता को बताता है डिसलेक्सिया। तो इसको भी आप लिख लेंगे, पढ़ने की जो अक्षमता है, रीडिंग जो डिसऑर्डर है जिसमें शब्दों की पहचान ही नहीं कर पा रहा है बच्चा, तो ये आपका क्या, क्या कहलाएगा? तो ये आपके पास कहलाएगा डिसलेक्सिया। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है पढ़ने की अक्षमता से। और वहीं पढ़ने की अक्षमता से और भी होता है, वो होता है एलेक्सिया। तो दोनों चीज़ें दोनों बता रहा है। तो रीडिंग जो डिसऑर्डर है दो ही है, एक आपके पास डिसलेक्सिया होता है रीडिंग डिसऑर्डर में, एक आपके पास जो है डिसलेक्सिया है और दूसरा आपके पास इसमें एलेक्सिया है। तो ये दोनों आपके जो है डिसऑर्डर रहेंगे, रीडिंग डिसऑर्डर यानी कि पढ़ने की अक्षमता से। डिसग्राफिया की जब हम बात करेंगे तो डिसग्राफिया में जो आपके राइटिंग डिसऑर्डर आपके रहेंगे ये चार तरह के रहेंगे। एक को कहा गया है डिसग्राफिया, और जो है इसके बाद कहा जाता है डिस्प्रेक्सिया, अगर आपने लिख लेना है, उसके बाद अप्रेक्सिया और अफेजिया। तो अफ्रिक ये लिख लेना आपने, ये च-, आपके जो चार रहेंगे ये रहेंगे आपके पास रिटर्न डिसऑर्डर। फिर से मैं आपको बता देता हूँ और बता क्या देता हूँ, रिटर्न ही कर लेता हूँ ताकि आप जो इसको लिख लाए। डिस्प्रेक्सिया लिख लेना, ये भी आपका जो है रिटर्न डिसऑर्डर है। डिसग्राफिया तो आपको मैंने बता ही दिया और इसमें भी आपका है। उसके बाद है आपके पास अप्रेक्सिया, ये भी आपका जो है एक तरह का, अ, राइट रिटर्न डिसऑर्डर है आपके पास। और इसमें जो है लास्ट आपका जो फोर्थ होगा वो होगा अग्रेफिया। तो ये आपकी जो है तीन मैंने बता दिए और तीस चौथा आपके पास यहाँ डिस्ग्राफिया लिखा गया है। तो ये चार तरह के डिसऑर्डर रहेंगे आपके रिटर्न डिसऑर्डर। अब जो है इसमें आगे अगर देखिए डिस्कैलकुलिया का संबंध किस अक्षमता से, तो डिस्कैलकुलिया कैलकुलेशन आपको शब्द आ रहा है डिस्कैलकुलिया यानी कि आपकी जो है मैथमेटिकल डिसऑर्डर है, तो मैथमेटिकल यानी कि गणित विकार से संबंधित है। तो इसमें भी आपके अलग-अलग तरह के होते हैं, कुछ आपके पास इसमें वर्बल डिस्कैलकुलिया होते हैं, कुछ आपके पास लेक्सिकल होते हैं, कुछ आपके पास इसमें ग्राफिकल डिस्कैलकुलिया होते हैं। तो तीन तरह के आपके मैथमेटिकल डिसऑर्डर भी आपके देखने को बनते हैं। तो ये चीज़ें आपको क्लियर हो जानी चाहिए।
लास्ट है आज का प्रश्न, खेल द्वारा शिक्षा दी जाती है। तो खेल द्वारा शिक्षा दी जाए आपके किंडरगार्टन विधि में, और किसने दिया था? फ्रोबेल द्वारा दिया गया था। तो ये सारे तीन प्रश्न आपके एक ही से संबंधित आपके ये रहने वाले हैं। तो आज की क्लास यहीं करते हैं। उम्मीद है आपको ये सेशन आपको पसंद आ रहा है, डेली आपको क्लास मिल रही है। और बाकी जो है कोशिश करेंगे तीन दिन आपकी जो है इसमें Psychology करेंगे, तीन दिन आपकी अदर सब्जेक्ट भी करेंगे, ताकि साथ साथ आपके दूसरे सब्जेक्ट भी आपके चलते रहे। तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।